वान फिर रस्ते ही पता नहीं चल रहा है अलबा भै कुछ क्या करो किधर से जाओ इस तरह आप गए तो गया काम आपको जल्दी में रखेंगे इस तरह निकल जाओगे तो पता नहीं उधर आपके सब क्या हो जाएगा नमस्कर दोस्तों आज का यत्रा महंद्रगिरी परबत पर आज का वीडियो इस एपिसोड का आखरी वीडियो रहेगा इस वीडियो में हम दारुब्रम्ह पॉइंट जगरनात मंदीर और अरजुन गुंफा समेथ कुछ खतरनाक जगा देखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये सफर अरजुन गुंफा को जाने का रस्ता एकदम खतरनाक है तो छुटे बच्चों महिलां और बुजरुकों को साथ में लेके मत जाईए बच्चों में लोगाम साथ मुट से खतरनाक जाईए फ्लिए बर्वारो है जाईए है खतरनाक जाईए जा जुखे रिए दो आज जाए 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 इधा जो बबच अगा रहा है ना इधा प्रदो लाना ठीक नहीं रहेगा इतना फ़ाइ जाए कि चलिए अभी जगनाप मंदिर दिखा रहा हूँ सायद बहुत कम ही लोग इधर आते हैं मैं आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि एक अलग पाहड है और वह पाहड को जना यह दो को वह पाहड पूरा एकदम वह भयंकर सिचोसान नहीं हुद है वह बजने को आ रहा है और और में थोड़ा सुरस दिखता हुए लग रहा है लेकिन यहां पेना क्लाइमेट होता है सबका सबागे नहीं होता है इधर आने के लिए क्योंकि कैसा लोग डर जाते हैं और फिर आके अंदक फिर नीचे जाओ यह देखा हूँ इधर भगवन से होता है यह किसी को यह दर्शन नहीं मिलती है आपको मेरा चानल के मध्यम से दर्शन करा रहा हूँ आप जरा सब्सक्राइब कीजिए प्लीज ऐसे ही चड़ते हुए अप्धान अपड़ेगा जो कि अराम से अराम से सभाल की जाना पड़ेगा हम आके दारू ब्रहमा पॉइंट पर पहुंच गए वह पर और भगवा निलम आधव परवत के इस स्तान से फिशलते हुए बंगाल की खाड़ी में मिले थे इसलिए इस स्तान का नाम दारू ब्रहमा पॉइंट जब मौसम साफ रहता है तब इस स्तान से अगर आप देखेंगे तो बंगव सगर दिखता है इस बड़े पथर को एक छोटा सा पथर से अगर आप नक करोगे तो मैगनेटिक मेटालिक साउंड आता है जो हम कर नहीं पाहे लेकिन आपको बोलते हैं मैं अभी आपको दारू ब्रह्मा पॉइंट का उपर जगनात जी का दर्शन करा रहा हूं यहां पर एक गुंफा का अंदर भगवान जगनात का मुर्ती रखा गया है बारिस में आप इधर थोड़ा रूख सकते हैं कुछ नहीं होगा चलो जब पांडवने बनवास में थे तब पिता के दाहा सत्कार के लिए उनको गंडा वध करने का था तो उसी समय अरजुन का एक तीर कफिला गाय के सरीर में लगके कफिला गाय का मुर्तु हो गई जाता है कि अगर इस तरह आप अगय है कि अगया का आपको जल्दी में रखके तरब लुकर जाओगे तानी उधर आपके सब क्या हो जाएगा और जुन गुफा तक जाते समय आपका हर कदम खतरनक रहेगा थोड़े सी विगलती आपकी जान ले सकती है इसलिए आपको हर पल जगरुक रहना चाहिए महिंद्र परबत पर आम के बुख्य प्रचुर मत्र में पाए जाते हैं इसे सतियांब कहा जाता है क्योंकि द्वापर योग में एक दिन पांडव ने बिना फल आहर किये हुए इधर उधर भटक रहे थे तभी अचानक भगवान श्रीकुष्ण ब्राम्हन के रूप में आए और ध्रमराज युदिश्टिर से खाने के लिए कुछ मांगा और ये भी कहे कि यदि उसने खाने से इंकार किया तो उसने अपनी जान दे देंगे इसलिए द्रावपर दिने स्वामी युदिश्टिर की सत्य रख्या के लिए सखा कृष्ण को याद किया तो भगवान श्रीकृष्णा ने युदिश्टिर के सत्य रख्या के लिए द्रावपर दी से कहा कि तुमने अपने पती से कौन सी गुप्त बाते छिपाई है अगर मेरा सामने प्रकास करोगे तो तुम्हारा पती का सत्य रख्या हो जाएगी यह आपको रास्ता कि नहीं है पता नहीं यह भाई लोग आपने कहा लेकर जो यह जो रास्ता ना आपको असानी से पता नहीं चलगा कि यह रास्ता जाने के लिए कि यह आराम से यह फूरा महंद्रगीर का वीडियो एक वीडियो में नहीं आने वाला है यह इसको कवर नहीं कर पाएगा मेरे को लगए तिन चाल वीडियो बनाना पड़ेगा एक तो रहेगा जाते हैं लेकिन बहुत चला लोगों को पता नहीं रहता है कि आगे जगाणात मंदीर है वह भी अच्छा जगाए विवेंसवर मंदीर से तो अच्छा लगा मेरे जगांध मंदीर का जो पहाड करेजू यह बहुत सरा लोगा के बचला मेरे को आज औरजन मंदिर देखने के तो इतना आसान नहीं है इतर आना कि डल लगे को आपको कहां भी जाने का आपको पता नहीं चलेगा किदर जाना है यहां पर बारीश आया ना तो कुछ ऑफशन ही नहीं खड़े होने के लिए उस अप्सण ही नहीं कि अपर पुराहम है कि जंगल का अंदर आने के इधर आगे पहुंचे हैं फिर आगे जाना पड़ेगा रास्ता को लेके पहुंचे हैं यहार मेरे को तो पुस्पाइब कर दिखा रहे हैं तो अर्जुन मंदिर्याक दम लाख मुंद्र कि रिका इस पत्रों को देखो कि इसे रखा हुआ है तो इसको अब यह लगेगा आप जाते टाइम लगेगा तो फिर गिरों के नीचे नहीं देखे इसे महंद्र परबत का उपर सती द्रवपोदी ने अपने पती के सत्य की रक्षा के लिए सका कुरुष्ण से कहा कि भले ही उसके यह पांच पती हैं लेकिन वो अपने मन में महादनी कर्ण को प्रती के रूप में पाने का वीचार ले करके आई थी इसके साथ मैं लगबक अर्जुन गुंफा के करीब हो चुका हूँ जैसे ही द्रवपदी ने अपने पती की सचाई की रख्या के लिए श्रीकृष्ण को यह सचाई बताई श्रीकृष्ण ने पांडव की भूख मिटाने के लिए इस आम के पेड़ों को खूब आमों से भर दिया इसलिए इसको सती आम कहा जाता है यह बिस्ट घुड़ों कि आट गटेरा दिक विए रख्याव से भी पाहँ दिख्वी देरों अब्राव चुच गई साइमारे रस्टाइक रूपच्छा में यह तो आट गापर आप यह बी कर से ते हैं देखो अधिन आप यह कर सेथे हैं देखो ये वाला वीडियो देखके आपको पता चल गया होगा कि ये कितना जोखिम भरा रास्ता है ये वीडियो में इसलिए कर रहा हूं कि आप लोगों से थोड़ा प्यार मिले और जुन सुरू मंदिर को दर्सर कीज़े हैं जोब इसलिए एक दम राइट सेट में उदर से चले जाते हैं तो हमारा तूर अधा धूरा रह जाता लेकर इधर आने के बाद और जून सुरू मंदिर को देखने के लिए आपको अर्जुन मंदिर का अर्जुन मंदिर नहीं था यह अर्जुन गुंफा था कि अधर ने पता नहीं है अर्यार यार यह समझ में नहीं रहा है यह अधर लोगों को दुनिया में इतना जागा था कि इदे अधर हुचाप से था में कियो मुखओं दे था कि इनक्राइव और यह अधर यह को अधर यह अधर कि अ अधर आपने अधर यूजू आपने मिठा लगरा यह यह आ यार्जिन्दे किसे ताइम निकालके ना इधर अगर अपना अपना प्लोड प्रेसर डाइवेटिस इस अपकॉम करना है ना तो इसे स्थान पर आओ जब यह से मत सचो किसी का पीछे मत लगो यह से तो कुट्था भी किसी का पीछे लग जाता है आप इंसान हो के आराम से घूमो समाज के लिए कुछ अच्छा ही करो बहुत इदर आने के बाद फील हो रहा है पर हम कल रात में इदर रुके थे वो नाइट एक्कम थ्रिलिंग नाइट था यही पर अरजुन मंदिर के पास हमें यह वीडियो के एंट कर रहे है वीडियो अगर अच्छा लगाए तो चले लोगो सबस्क्राइब कीजिए आई कीजिए आपके कोई वीडियो सेयर कीजिए उनको बहुत को धन्यवाद देना चाहूंगा क्यों इनके बज़े से इधर आपाया यह वीडियो का मंदिर वहां से जगनाजी का मंदिर यह इनके आना पड़े गए जोंगल देके इधर पहुंचना इतना असर नहीं है आई लोगो धन् चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ना अपनी मन तो कह रही थी कि इस स्थान को छोड़के मज जाओ लेकिन क्या करें हुआ हुआ जगनरची को दर्शन करने के लिए पागल होगे लेकिन अभी रशता नहीं मिल रहा है और यह हुछा तो डर लग एक चीज होता है ना आत चाहिंश्ट अ मिल जाता है लेकिन जाने की त्राइम प्रहस्टा नहीं मिलेगा दर लग यह यहां क्या करो किधर से जा झाल झाल